जटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान गौर में हमने काफी अच्छी तेजी बनते देखी है गौरगम की कीमते वैदब बजार में उपर 13,000 से भी जादा गई थी फिर वहां से उपरी स्थर से मुनाफव वसूली भी देखी गई थी जो गौरगम की कीमतों को नीचे में 9,600 तक लेके आई थी गौर सीड में भी यही गिरावट वाला रुजान देखने को मिला था वही अब कारूबारियों में थोड़ा अस्मन जस्का माहौल है कि गौर में जो इतनी उठापठक हो रही है ऐसे में अब गौर में आगे क्या स्थर देखने को मिल सकते हैं इस पर बाजार के जानकार मोतिलाल औस्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमिच सजेजा का कहना है कि गौर में फिलहाल मौजूदा स्थरों से कुछ तेजी और बंती नजर आ सकती है हाला कि गौर में लंबी तेजी देखने को अभी नहीं मिलेगी गौर में जो तेजी आई है वो छोटी अवदी के लिए ही है अमिच सजेजा के मुताबिक गौर में मौजूदा स्थरों से वाइदा बजार में लगबक 3-4 फिसदी की तेजी और बंती नजर आ सकती है अगर टार्गेट लेकर चलें लगबक एक हफते का तो अमिच सजेजा के मुताबिक गौर सीड एक सट सो पचास से लेकर बासट सो तक और गौर गम ग्यारा हजार एक सो तक के स्तर दिखा सकता है ब्यूरूट पोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी झाल सकता है